आज हम देखते हैं question number 54 and 55 दोनों एक ही सवाल में है 54 और 55 तो एक ही साथ दोनों को हम लोग solve कर रहे हैं 54 और 55 को किर्चौफ सुला का 54 और 55 तो किर्चौफ सुला में जो question number 54 है उसको आप देखिए गौर से हाँ तो ऐसा कुछ सवाल है कि यहां पर एक 10 ओम है यहां पर एक 10 ओम यहां पर एक 20 ओम और फिर यहां पर एक 10 ओम और यहां पर एक 20 ओम यहां से यहां जाईए तो एक 12 ओम और यहां से जब आर है हम लोग इस पॉइंट तक तो एक रेसिस्टेंस है जिसके ऊपर ऊपर आया है और यह रेसिस्टेंस का नाम है 8 ओम है चारों-चारों का दूग हो है इदर छेओं-चेओं का दूग होथा तो बारों कर दी इधर आटों कर दी अई पॉयंट का नाम है आई कि पॉइंट का नाम है एंड कि तो कोस्टेन नमबर 54 में बताना है कि एक्युवैलेंट रेसिस्टेंस बीट्विन एम एंड एन यह और एन के बीच एक्युवाइंट रेसिस टेंस बताना है यह 54 नंबर कोश्चन है सरसे प्रतिक कोश्चन को अब लग थोड़ा आसान बनाये हैं देखिए आप M से बाद इधर 20 ओम इधर N से 20 तो माले की पॉयंट इन है और इंके बाद 20 ओम और N के बाद 20 म के बाद 20 एंके बाद 20 यहांसे दो निकला एक 20 और दस और एक बार तो यहां से जो निकला है वो दस और आठ तो यह दस और आठ तो जो आठ निकला है वो इसके दस ओम बला में जाकर टेच होगा यहां और इसका बारह'm तो इसका दस जाकर बिला थिसका ग्रण आर इंधर का दस यहां देख्या का रहा कर मिला है यहां आप इदुनुंगे जेखें के दस जेखें की पीजिएक थी तो जोड़ देते हैं लगए 55 में क्या था कि करेंट भी निकालना है अगर इसको 100 गोड के बैट्रिक से जोड़ दिया जाए तो उल्टा है पहले करेंट ही निकाल देते हैं तो यहां 100 गोड का बैट्रिक पर लगा दिए प्रिक से वेक्षी में स्वाल गोड़ रहा है तो यहां से अगरेंट हम निकाले यहां से आई चला गया तो यहां से आई-धर यहां प्लस आई-टू फिर सम्मिल के यहां आई-धर आजयागा आई-धर यहां आई-धर मैंने साउन-थर यहां में लिखागे यहां तो फिर निकालते हैं पहले हम लोग आई का भेलू निकालने की चक्कर में में नूसरे पहले पछपन नमर सब्के इसल्टिया तो सब्सक्राइब में इस बहागा देंगे अपने आप एक्युवैलेंट रसिस्ट यहां साही करेंट निकला था हम पहले के लिजा लगा रहें किसमें किसमें देख़िये का आइसाइब हो सबाए यहाँ मैरे पेली सारी को लीक्रिय एक लुए आजसे लगांगे के लिए लिकवार इसमें लगाए रहे हैं के लिए तो 20i यहां बेज यहां में एक सासर लिखे हैं minus 40i यहां लिखे अर्ष आट आइवन प्लिस आईटू बाला यहां लिखे करेंगे डियरेक्षन चलेगे तो minus और यहाँ plus 100 i equal to zero तो यहाँ कर देए minus बीस आई मैंनस में 10 i1 minus में अठ इन अधी माइनस में फिर ए माइनस में पलस सो बराबर जीरो सब तो सबको स्वाल्व कर लिए तो आया वीशाज प्लस नइन आयवन प्लस चार इस ब्रबर प्रचास अब एक वाद इसमें गुम रहे हैं इसमें तो 10 i1 माइनस में फिर 10 i2 इधर पलस में अधर पलस में 12 i-1 बड़ाबर 0 इसको solve के ता गया 5 i2 प्लस 6 i-11 i1 बड़ाबर 0 अब के बिल इसमें लगा रहे इसमें चल रहे तो 8 i1 प्लस यहां से शुरू करते हैं तो 10 i2 पहले माइनस में फिर 8 i-i2 माइनस में और फिर पलस में 10 i-1-i2 यह बड़ाबर 0 यहां से कि क्योंसे इतना गया माइनस 14 i2 माइनस 9 i1 प्लस 5 i बड़ाबर 0 अब समिक्रन एक और समिक्रन तीन को गौर से देखिए तो 9 i1 9 i1 सेम टू सेम है पलस माइनस तो दुनों को जोड दिये एक और तीन को तो बीस आई और वहां से पांच आई पर चीस आई चार आई टू माइनस 14 i2 माइनस 10 i2 बड़ाबर पच्चास तो 5 i और माइनस 2 i2 और पच्चास इसको तो स्वाव कर लिए समय पांच कॉमन ले लिए समिक्रन एक और तीन को जोड़ने के बाद यहां से पांच कॉमन ले लिए तो एक इवन गया तो आगे एक समिक्रन i और i2 में और दूसरा भी लाना चाहरे है आई और i2 में इसके लिए क्या कर रहे है कि i2 में लाने के चक्कर में तो देखिए 10 x 9, 19 X 21 X 21 गुना कוש तो 19 X 21 तो एक में 11 x 21 X 29 गुना करके जोड़ दें इसमें गुना कि 11 x 12 x 9ुना करके जोड़ दें भी एक सानाह कि I 25 आप इभी I 26 यह दनों को पेम करकें यह दोनों को षालेंगे तो I 2 एकमान रिखा जिल्यूं में तो इसमें गुना कर लो नवासी से इसमें गुना कर लो दो से तो इसमें गुना कर लिए दो से अब इसको solve किये तो आई कमान आ गया कितना लगफ़क लगफ़क 2 ampere अब आई कमान आ गया तो सुच आप आई कमान यहां दीजिएगा तो कमान निकल जाएगा अब इसके जब आई निकल गया आई निकल गया तो किसी सर्कुट में किसी ब्रांच में करेंट पूछी आप हर एक का निकाल सकते हैं पूछ रहा है 12 ombla में और 8 ombla में एक एंसर होगा i-1 एक एंसर होगा i1 ब्रांच में आपको आई पता है i-2 पता है i-1 पता है तो साब निकाल सकते हैं किसी भी सर्कुट में पूछ दे करेंट कमान किसी भी ब्रांच में तो भर एक ब्रांच में करेंट कमान निकाल सकते हैं इसलिए क्वेश्चन नमर पच्पंचोल होगा चाओन क्या था क्या रिक्यूबिलेंट बताइए अब सूचे कि हां से दू एम्पेर करेंट जा रहा है कर ठोर करेंट में दे रहा तो लेव वो निकितना हुआ है वर्यव यो से थाओ पर भाइट कारिव आवड करेंट करेंट दे रहा हैं कि महां तुंध बयाए इसके मतला कि उपिविलेंट इसके मां निकितना पच्शा से 176प्यम WHO करी निक आहांंसर है है लगवा लगवा 49.9 तरह हैं किया लगवा लगवा कितना फचास तरह से आपका कॉस्चन सौलवा 54 और 55 नेश्ट देखते हैं लोग 56 लोग देखते हैं 56 लोग देखते हैं 56 और यहां भी एक कैप है सीटर है इसका नाम है C1 इसका नाम है C2 इसका नाम है R2 इसका नाम है R1 और M और N कॉस्चन में लिखा है कि M और N के बीच में एक 12 वोल्ट का बैट टिक लगा दिया गया कॉस्चन में इसा बात कि भी MN ब्लाबर 12 वोल्ट आर वन का वैल्यू लिखा हुआ चारों आल टू दो सीवन छे मैक्रो फैराड सीटू तीन मैक्रो फैराड आयम और इनके बीच बार अबॉल्ट कॉस्टन है कि इनदा के एंट चार्ज ओनीच कंडियंसर भेंदा की इज उपेंक के रोज़ दो कॉस्ट साव इसमें जब की उपें है तो अनसर और की उप्रोज है तो पहले ओपें कहाम लोग स्वाल्व कर रहा है तो यह है question number 56 जिसमें दो बार solve करना है एक बार open में आ एक बार close में अभी समाझे कि जब यहां से करेंटि अगर हम मानते की चलना सुरू करेगा तो यहां तक करेंटि जब आएगा तो यहां से करेंटि जाएगा इधार यहां तक मालिया पहुंचे इधार तो जाने कर रास्त है अपने रास्ते से करेंटि जाने नहीं देगा इसका मतलब इस situation में कभी करेंट फ्लो होने वाला बात नहीं है इस situation में कभी करेंट फ्लो नहीं हुग तो simply हो गया है तो के रहे ना रहे कोई दिक्कत है नहीं दोपे नहीं है अब देखिए कि C1, R2, R2 में कोई करेंटि न तो 12 बोल्ट इसको भी मिल रहा और 12 बोल्ट इसको भी मिल रहा है इस रास्ते को भी 12 बोल्ट मिल रहा है इस रास्ते को भी 12 बोल्ट मिल रहा है इस रास्ते को भी 12 बोल्ट मिल रहा है इस रास्ते को भी 12 बोल्ट मिल रहा है इस रास्ते को भी 12 बोल्ट मिल रहा है इस रास चार्ज हो जाएगा C1 या C2 तो फिर आट्व कोई कामे नहीं देगा और मैक्सिम चार्ज कितना हो की अब रावर Cb तो 12 और C1 कमान 6 तो C1 जो है चार्ज हो जाएगा 12 चक 72 मैक्रोकुलम और C2 जो है चार्ज हो जाएगा 12 या 36 मैक्रोकुलम प्लेवततर म्रकल है अँभ जो 13 अविर जागा अविश्टीन हो जाए अब इस दूड गुरुगा जाए गनोगції डंभ सी dit जबंग करेंग देखी करेंग भिल कर डेगा दो करनें के जाए bonded करेंगिया जाए जेगका करेंगा चना करेंग यारे ओज़ने आप naw आछ नंवान चार इंव एंपर में आण चाहरएगा और आट बीलो मघवा तो इसका भी चारी बोल्ट पुटेंसर डिप्रेंस है कि यह दोनों पैरलल है यह कनेक्सर हो जाने से तो चार बोल्ट तो इभी चार बोल्ट अई याट बोल्ट तो अब C1 है छे माइक्रो फेराड तो आठ चक अन्तालिस मैक्रो कुलों और C2 जो तीन मैक्रो फेराड है उचारतिया बार मैक्रो कुलों तीस अन्सराइगा और तालिस मैक्रो कुलों और बार मैक्रो कुलों और कुस्टन नम्मर फिप्टी सेवैं कि यहां पर एक की लगा हुआ है यह होगी है आर वान यह है आर टू यह सी टू और यह सी वन एम और एन के बीच कुस्टन में लिखा हुआ कि बार फोर्ट लगाया गया ऐ आर वन का वैलू चार ओम है दो ओम सी वन का बैलू सिवमाक्रो फैराड और सी 2 वासटतुपद में खया है फिर से निकालना चार्ज और एश इत केंडैंसर ओपें एड कलोज ओपें और को रोज में चार्ज और इसको भी मिलेगा इसको भी मिलेगा इसमें इसमें सीरीज में 12 बोल्ट मिलेगा C1 C2 को सिरीज में तो C1 C2 सिरीज में कितना हो जागा C1 C2 बटा C1 पलस C2 18 बटे 9 गरावर 2 Macro Ferad तो नहीं 2 Macro Ferad है इसको 12 बोल्ट मिल रहा है तो इस दुनों मिलकों के 2 Macro Ferad छाथ 6 और 3, 4 ते मिलकों के सिरीज में 2 Macro Ferad तो बारा दोने 24 Macro Ferad चार जाएगा है इस रास्ता से तो दोनों में जाए 24 Macro Ferad को सिरीज में है तो दोनों आदोने अंसर होगा 24 Macro Ferad अब B में लिखावाए कि क्लोज अब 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 एक क्लोज अगर एक क्लोज कर देंगे तो देखिए अब करेंट तो इसके पहले भी जा रहा था ऐसे करेंट जा रहा था ऐसे हो पर कि इस रास्ता से और वे भी जा रहा है तो अब जो करेंट जा रहा है में यहां तो चाहर आट दू चो है बाए बोल्ट धूए सवाइब जो अब इस चल रहा है है अब चल रहा हैं चार ओम का था चाजनी be भोल्ट इखाया और इसा दो ओंका आज दू इंपियर जार रहा तो दूद्टी चार बोल्ट इभी चार बोल्ट पैरलल हो गी दो आफ डोल तेवी आट बोल्ट तो आट बोल्ट आइस चो माइक्रोब फेरा तो आठ चक और तालिस मैक्रोकुलों वाला चार्ज होगा और सीट्टू बहुला चार्ज होगा चार्भून रख ते ही न दुचार्थिया 12 मैक्रोकुलों 1348 मैक्रोकुलों और 12 मैक्रोकुलों question number 8 संतामन से हिए कर कि इंद एभब question calculate भी ये भी भेन लख की is open and close जब एकी open है तो A और B के बीच का potential बताईए और जब एक close है तब potential बताईए अंठामन नमबर सवाल में तो close का भी है तो close के आपने निकाल लेते हैं अब सुचिए कि 8 volt यहां भी है 8 volt यहां भी है यहां 0 है यहां 12 यहां we are here, 8 is a aqu ndinquちゃん kेटन है जीरो इक क्लोज किसम है को भी है जीरो जब ये और B ऑपन था तब बताना कि इसके पीच के potential difference क्या है जब यह और बी ओपन था तब आट बोल्ट का यह आट बोल्ट नहीं रहेगा इस चार बोल्ट नहीं रहेगा तेकि नहीं है कि 12 यहां आट बोल्ट है तहीं बचेगा चार बोल्ट चार बोल्ट भी खागे दिया मचा जीरू अब इधर का देखिए C1 C2 कितना चार्ज था उस समय चार्ज के इतना चल रहा था पूरे सर्कृट में उपन हो 24 मैक्रोकुलों अब सूचे कि 6 मैक्रो फेराड की कैपसीटर को 24 मैक्रोकुलों मिल रहा है इसका मतलब चार बोल्ट खा रहा है तेने क्यूव ब्राबर सीवी क्यूव होगा 24 ओपन के समय क्यूव है 24 आज़ी है चार बोल्ट दो कितना बोल्ट अब आट वोल्ट एक खाएगा इसे देख लिए जिए 24 मैक्रोकुलों में इसको ही मिला आए 3 मैक्रो फेराड था तो आठ ती है 24 मत जी रो इसका मतलब उसमें 8 बोल्ट स्याथ यहां चार बोल्ट यहां आट गो अंतर कितना ह reactors रहा और से भी निकाल। भी से जह मैंने भी alguns मद्ना भी माझा माइनस मीनस भी Cass hago Fat तो यह आपका एंसर फिप्टी नाइन का ने फिप्टी एट का एंसर वही यह कोच्छन था आपका फिप्टी एट